Hello friends, welcome back to the channel. भैया अगर आप नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं ना, तो वही ये कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है कि कौन सी गाड़ी आपको ख़रीदनी चाहिए और कौन सी नहीं। अब ये डाउट इसलिए भी होता है ना क्योंकि आज की डेट में मार्केट में बहुत ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल है, तो कन्फ्यूजन क्रिएट होना बहुत ज़्यादा कॉमन है। अब देखिए गाड़ियों में जो ऑप्शंस अवेलेबल है ना, इनको अगर आपको नैरो डाउन करना है, अपनी जो सर्च है इसको लिमिटेड करना है कि भाई मुझे इन इन गाड़ियों को सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको करनी पड़ेंगी और जिनसे कि आपकी जो सर्च है ना वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी और आप एंड अप करेंगे एक सही गाड़ी की तरफ जो कि आपके साथ लॉन्ग टाइम तक रहेगी। तो उन्हीं पॉइंट्स के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहले भी मैं कुछ पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो उसको भी चेक कर लीजिए और साथ ही साथ इन पॉइंट्स को भी ध्यान रखिए गाड़ी खरीदते टाइम। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर वीडियो आपको पसंद आती है, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को हिट कर दीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको और भी मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सबसे पहली चीज़, जब भी आप नई गाड़ी लेने का प्लान करेंगे ना, तो आपको पहले कुछ क्वेश्चंस क्लियर करने पड़ेंगे अपने माइंड में। सबसे पहली चीज़ कि भाई आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस कितना है। अब देखिए ड्राइविंग एक्सपीरियंस का मेरा मतलब है कि आपको कितने साल हो चुके हैं गाड़ी चलाते हुए, आप कितना कंफर्टेबल हैं डिफरेंट टाइप की गाड़ियों के साथ। अगर आपका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है तो भाई आप एक बड़ी गाड़ी की तरफ ईजिली जा सकते हैं, चाहे वो आपकी घर की बड़ी पहली गाड़ी हो। क्योंकि भाई बड़ी गाड़ियों में क्या होता है और स्पेशली सिडान्स में कि इनका जजमेंट जो है ना ईजिली नहीं आता है। तो अगर आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है तो स्टार्टिंग में जो है बहुत बड़ी गाड़ी लेने से बचें और भाई ये बड़ी गाड़ियों को आपको थोड़ा सा मास्टर करना पड़ेगा, थोड़ा पहले अपना एक्सपीरियंस हल्का सा गेन करना पड़ेगा ताकि आप इजीली हैंडल कर पाएँ किसी भी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में इन बड़ी गाड़ियों को। पर अगर आपके पास एक्सपीरियंस अच्छा है, आप कंफर्टेबल हैं गाड़ी के साथ, तो वही आप बड़ी गाड़ी की तरफ जा सकते हैं। फिर आपको कोई छोटी गाड़ी या फिर एक हैचबैक लेने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बड़ी गाड़ी या फिर एक बड़ी सेडान आप ईजिली कंसिडर कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है कि आपको ड्राइव कहाँ पर करना है। अब देखिए क्या आपकी ड्राइव सिटी के अंदर है तो भाई आपको एक हैचबैक लेनी चाहिए या फिर एक कॉम्पैक्ट एसयूवी जो कि ईजिली मैन्यूवरेबल हो। दूसरी चीज़, अगर आप एक एडवेंचर लवर हैं, आप ऑफ रोडिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, तो आपको एक ऑफ रोड एसयूवी चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल थार या फिर आपकी जिमनी, क्योंकि भाई ये गाड़ियाँ ज़्यादा केपेबल है आपका जो मोटिव है उसको पूरा करने के लिए। इन गाड़ियों में डैमेज भी कम होता है जब आप इन्हें एक्सट्रीम कंडीशन में टेस्ट करते हैं, और ये केपेबल भी बहुत ज़्यादा होती हैं, धोखा नहीं देती हैं। तीसरी भाई कि क्या आप बहुत ज़्यादा हाईवे चलते हैं? अगर आप हाईवे चलते हैं तो आप डीजल गाड़ी की तरफ जा सकते हैं, या अगर आप बहुत लिमिटेड हाईवे चलते हैं तो आप इलेक्ट्रिक की तरफ भी जा सकते हैं। तो भाई आपको अपना एनवायरनमेंट पता होना चाहिए कि भाई मेरा मोस्ट ऑफ द टाइम कहाँ पर बीतता है। जब भी आप गाड़ी लेने का सेलेक्ट करते हैं उससे पहले आपको ये चीज़ डिसाइड करनी है कि भाई आपको गाड़ी का एक्चुअल में पर्पस क्या है। तीसरी चीज़, आप कौन से फीचर देख रहे हैं जो आप गाड़ी लेना चाह रहे हैं। अब देखिए कभी भी माइंड में डबल डाउट मत रखिए, क्लियर आइडिया रखिए कि आपको कौन से फीचर चाहिए। क्या आपके लिए सनरूफ की रिक्वायरमेंट है, क्या आपको हेडसअप डिस्प्ले चाहिए, ये सारी चीज़ें अगर आप क्लियर रखेंगे ना तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी गाड़ी सेलेक्ट करते हुए। क्योंकि भाई होता क्या है, गाड़ी में हम कई बार अनवांटेड फीचर्स की तरफ जाते हैं और जो एसेंशियल फीचर्स होते हैं फॉर एग्जांपल एडास वगैरह, तो ये हम ज़्यादा फिल्टर आउट नहीं करते हैं, ये ज़्यादा हम कंसिडर नहीं करते हैं। तो हमेशा गिमिकी फीचर्स से बचें और हमेशा फीचर्स उन्हीं को सेलेक्ट करें जो आपके एक्चुअल यूज़ में रहें। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की जो इसमें आता है, वो है भाई रिसर्च। अब देखिए, रिसर्च आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों कर सकते हैं, पर आजकल ऑनलाइन का ज़माना है, ईजिली आपको सारा डेटा मिल जाता है। तो हमेशा अपने जो क्वेश्चंस मन में आ रहे हैं ना, उनको आंसर करने के लिए आप हमेशा रिसर्च करिए। आप प्रोफेशनल हेल्प ले सकते हैं, रिव्यूज़ देख सकते हैं उनके, ओनरशिप रिव्यूज़ स्पेशली आप देख सकते हैं ऑनलाइन, आप वीडियोस चेक कर सकते हैं यूट्यूब में, जिनसे कि आपके जो माइंड में जो है ना सारी क्लियरिटी आ जाए, आपको प्रोज एंड कॉन्स गाड़ी के पहले ही थोड़ा बहुत पता चल जाए। अब देखिए, मैं ये नहीं कहता इन पे पूरा डिपेंड रही है, पर हाँ एक आपको थोड़ा सा क्लियर पिक्चर मिल जाती है कि एक्चुअल में गाड़ी में कुछ दिक्कत है, तो वो आपको एक मोटा मोटा आइडिया हो जाता है। फिर जब आप टेस्ट ड्राइव करेंगे तो आपको ईजी पड़ जाता है। अब देखिए भाई, आप जो है इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल्स भी पढ़ सकते हैं, वीडियोस प्रोफेशनल की जो उस पर्टिकुलर गाड़ी में जो आपको पसंद आ रही है उसके ऊपर बनी है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं, जिससे कि उस गाड़ी के बारे में आपको मोटा-मोटा एक आइडिया मिल जाए कि भाई गाड़ी एक्चुअल में है कैसी। तो ये आप ज़रूर करिए, रिसर्च करना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप बिल्कुल ब्लैंक ना जाएँ जब भी आप गाड़ी देखने जा रहे हैं या पसंद करने जा रहे हैं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए। बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, जो कि है टेस्ट ड्राइव। अब देखिए, रिसर्च करने का मतलब ये नहीं है कि भाई आपको सीधे रिसर्च करिए और गाड़ी आप लेने पहुंच गए। हमेशा टेस्ट ड्राइव करिए। मैं पहले भी इसके बारे में बात कर चुका हूँ कि कभी भी गाड़ी की स्पेसिफिकेशन और गाड़ी के जो फीचर्स हैं उन पर नहीं डिपेंड होना है। ऐसा ना आपने फीचर देख के, गाड़ी की पावर देख के गाड़ी को पसंद कर लिया, गाड़ी चलाई ही नहीं, तो भाई आपको समझ नहीं आएगी गाड़ी जब आप गाड़ी खरीदेंगे। हमेशा गाड़ी को फाइनल करने से पहले ना उसकी टेस्ट ड्राइव ज़रूर लीजिए, उससे आपको एक कनेक्शन सा पता चल जाएगा गाड़ी के साथ और आपको एक क्लियर पिक्चर मिल जाएगी कि गाड़ी की हैंडलिंग कैसी है, गाड़ी के जो फीचर्स हैं अंदर वो प्रॉपर आपके यूज़ के हैं, गाड़ी का जो अर्गोनॉमिक्स है, गाड़ी की जो ड्राइविंग पोजीशन है, क्लच और ब्रेक और रेस पेडल, ये आपके कंफर्ट जोन में है या नहीं है, गाड़ी की डायनेमिक्स कैसी हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी जब आप गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करेंगे। तो हमेशा टेस्ट ड्राइव करिए, तभी गाड़ी सेलेक्ट करें, उसके बिना गाड़ी को कभी भी आप फाइनल मत करें। अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है जब भी आप गाड़ी लेंगे कि आपको अपने फाइनेंस है ना उसको पहले क्लियरली डिसाइड करना है कि उसकी जो है क्या-क्या टर्म्स हैं और क्या-क्या आपके फाइनेंस की कंडीशन है। मेरा मतलब है कि भाई आप कई बार क्या होता है कि गाड़ी most of the time loan पे लेते हैं, बहुत कम बायर्स होंगे जो बिल्कुल कैश लेंगे पूरी गाड़ी, पर मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोन लेते हैं। अब देखिए, अगर आपके पास फंड उतना नहीं है जितना आपका बजट जा रहा है गाड़ी का, तो हमेशा गाड़ी के जो बजट है उसको रीप्लान करिए। ऐसा ना हो कि आपका बजट जो है ओवरशूट कर जाए और आपको दिक्कत आए बाद में।
दूसरी चीज़, आप हमेशा पहले चेक कर लीजिए कि आपके पास कहीं कोई प्री अप्रूव्ड लोन तो नहीं चल रहा है जिससे कि भाई आपको लोन अप्लाई करने में प्रॉब्लम आए। इस चीज़ का भी आप हमेशा ध्यान रखिए, मल्टीपल लोन्स लेने से बचें। और भाई दूसरी चीज़ जो ड्यूरेशन है ना लोन की, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। शॉर्ट टर्म या बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म लोन्स मत लीजिए। तीन से पाँच साल एक आइडियल ड्यूरेशन होती है जिसमें कि भाई आप अपने आप को बचा पाएंगे अनवांटेड जो है लोन इंटरेस्ट देने से। तो भाई हमेशा ध्यान रखिए, टाइम ड्यूरेशन भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। बहुत ज़्यादा शॉर्ट टर्म, बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए लोन मत लीजिए। और भाई सबसे बड़ी बात, लोन एक्स्ट्रा मत लीजिए। ये एक ऐसा पैसा है ना जो आपको ही चुकाना है, किसी और को नहीं चुकाना है। तो ऐसा ना हो आप लोन के चक्कर में अपने बजट से बहुत ज़्यादा ओवरशूट कर जाएं, तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए। बजट के साथ स्टिक करिए, ज़्यादा ओवरशूट ना करें बजट को। बात करते हैं अगले पॉइंट की, वो है कि भाई डिस्काउंट को हमेशा चेक करिए और स्पेशली इंश्योरेंस को। अब देखिए फेस्टिव सीज़न होते हैं, स्पेशल डिस्काउंट मिलते हैं डीलर एंड की तरफ, तो उनके हिसाब से प्लान करिए अपनी जो है परचेज और हमेशा देखिए डीलर लेवल डिस्काउंट। अब डीलर लेवल डिस्काउंट क्या होते हैं कि भाई जो आपको डीलर प्रोवाइड करता है। अब डीलर जो है बहुत टाइप के होते हैं, आप अलग अलग डीलर्स के साथ ट्राई कर सकते हैं और जो भी आपको अच्छा ऑफर देता है ना, आप उस डीलर की तरफ जा सकते हैं। बात करें इंश्योरेंस प्लान की ना, तो इंश्योरेंस प्लान पे आप सबसे ज़्यादा पैसा बचा सकते हैं। नेगोशिएट करिए, आप बाहर जाके भी अलग से ट्राई कर सकते हैं इंश्योरेंस का। अगर आपको कहीं से अच्छा इंश्योरेंस मिलता है तो कोई कंपल्शन नहीं है कि आपको डीलर से ही इंश्योरेंस लेना है। वो बोलेगा आपको, पर ऐसा मैंडेटरी कहीं नहीं है कि आपको इंश्योरेंस वहीं से लेना है। तो आप ट्राई कर सकते हैं, इंश्योरेंस आप नेगोशिएट कर सकते हैं। इस पर आप आराम से बीस से तीस हज़ार रुपये बचा सकते हैं ईजिली। साथ ही साथ इंश्योरेंस में ये भी क्लियर रखिए कि आपका फर्स्ट पार्टी है, थर्ड पार्टी है, कैसा इंश्योरेंस आपको मिल रहा है गाड़ी के साथ, कितने टाइम के लिए, तो वो क्लियर होना चाहिए। क्या क्या कवरेज है उनको भी अच्छे से पढ़िए, ना कि ब्लाइंडली जो है पेपर को साइन करिए, हमेशा ध्यान रखिए। अब अगली चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो है कि भाई रिव्यू और बाय। अब रिव्यू और बाय का मतलब क्या होता है कि आपने गाड़ी जब फाइनलाइज कर दी ना डीलरशिप लेवल पे और आपने जो अपना फाइनेंस है उसको भी क्लियर कर दिया है, तो आखिरी जो चीज़ बचती है ना वो उसका जो प्राइस आपको कोट किया गया है ना उसको रिव्यू करना। गाड़ी ऐसे ही मत सेलेक्ट कर लीजिए कि आप एक डीलर पे गए, आपने गाड़ी वहाँ फाइनल कर दी। हमेशा जो है डीलर जो आपको अच्छा ऑफर, जो लोएस्ट प्राइस आपको ऑफर कर रहा है ना, उसकी तरफ ही जाए। ऐसा कंपल्शन नहीं है कि भाई आपको एक ही डीलर पे जाना है, आप मल्टीपल डीलर्स पे ट्राई करिए। कहीं दूर भी आपको अच्छा ऑफर मिल रहा है अपने जो घर है उससे, तो आप वहाँ भी जाके गाड़ी को परचेज़ कर सकते हैं, बाद में रजिस्टर जो है अपनी लोकेलिटी में करा सकते हैं। हमेशा जो है ध्यान रखिए कि डीलर कभी भी आपको अनवांटेड चार्ज ना करे, जैसा कि भाई सर्विस चार्ज होते हैं, हैंडलिंग चार्ज होते हैं, तो भाई इन चीज़ों से आप बचें और हमेशा अपना जो माइंड है इसको ओपन रखिए, ब्लाइंडली कहीं भी साइन मत करिए, पहले अच्छे से नेगोशिएट करिए। डीलर लेवल डिस्काउंट बहुत अच्छे मिलते हैं, तो हमेशा डीलर टू डीलर ट्राई करिए। दो तीन जगह आपको हमेशा ट्राई करना है जब भी आप गाड़ी लेने का डिसाइड कर रहे हैं, तो इससे आपके जो है बहुत सारे पैसे बचेंगे और आप सही गाड़ी लेंगे बिल्कुल कम दाम में। तो भाई ये थी सारी इन्फॉर्मेशन जो आप नई गाड़ी जब लेते हैं आपको अपने माइंड में रखनी है। कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं इसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक बने रहे चैनल के साथ Shridesh vlogs. Thank you for watching.